तो इसमीच आपको बड़ी ख़बर बता देते हैं वीजेपी का राजिस्तार में सरकार गिराने का काम शुरू गैलोत ने कहा विधाय खिलाडी लाल बेरवा ने बयान का समर्तर किया है बड़ी ख़बर आपको बता रही है जहां पर मुख्यमंतिय अशुक गैलोत ने कहा था कि बीजेपी सरकार गिराने की प्राक में कोशिश कर रही है अधियर कशी कर दो दिए है उनको एक एक चीज का इन्फोट और उनको मालूम रहता है कि कहां क्या हो रहा है आज जैसी कैसी स्थिति आगरं पिछले उस दोर में जाये तो एक दिन ऐसा ही था हमारे साथ यही बात थुई को और बात होने के साथ साथ पावी वोतल चलना है और हमने देखे को सेकेंडे क्या सिक्षित अगर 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 मुख्मत्री अशोग गयलोत नहीं होते तो हाँ सरकार मुख्मत्री अशोग गयलोत ने कहा था कि जो बीजेपी है वो सरकार गराने की पूरी कोशिश कर रही है फिलाल इसको लेगा क्या कुछ अपडेट है क्योंकि अब जो राजनेती वो शुरू हो गई है ताजिस हर में गयलोत ने जो बयान दिया था कि बीजेपी सरकार गराने की कोशिश कर रही है इसे पहले गुलाद जिंद काटारी ने बयान दिया था और आज जो कॉंगर्स की विदायक एक खिलाडे लग बेरवा उन्होंने इसाफ सोर पर का है कि असो गयलोत सराण गराने की जो साजिस कर रही है वो असो गयलोत मुक्य मंद्री जी ने जो ठीक ही का था लेकिन इसा कोई संभाव नहीं कि बीचे भी कुछ नी कर सकते और सरगार गराने विजे पहले भी कोशे से लेकिन रही थी उन्होंने सीधी सिधा पाइलट गुट प अच्छे सोर्स है उनको रिपोर्ट मिलती है राजस्तान में जो पांच साल के सरकार है वो गयलो सरकार पूरी करेगी इसमें कोई किन्तु परणतों नहीं है बीचे जितनी भी साजिसा करें लेकिन ना क्या मैब रहीगी ये खिलाद एलाल बैरवा ने का है बता देंगे खि क्या मैं पर पर पहुंचे थे खिलाड़े लाल बेरा व परताप समय का जो किसी भी व्रकार का क्या एक बीजी भी कितनी भी साजे से रचे लेकिन हालां कि वो कोशिश है करती है लोगतंतर को बिगाड़ने की कोशिश करती है सब्सक्राइब करते हैं अशोग जिए लगातार आरूप लगाए गए हैं कितनी सही है यह जितने भी वीजेपी का जो कर्म हैं वो सब सामया रहे हैं अशोग जी कहलो जिक में जो अब कहा है अशोग जी जिस परकार से आरोब लगाए जारे बीजेवी की तरफ से सब्सक्राइब करते हैं कि सरकार खुद अलट नहीं है और कॉंग्रेशन खुद में अंतरकल है और उदर एक तरफ से मुक्यम्द्र असोगेलोगन भी का है तो यह कां तक सही है और पाइलट गुट अभी वी कैसे पाइलट गुट हैं बात यह है कि बीजेपी हमारी अंतरक बीजेटर आजमी है और एक तर आजमी हमारे पास है तो कोई जर्कार को गराने के मतलब नहीं होता है तो मैं उनके पूछना चाहता हूं की जगशना की बात आई और तो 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 तरकार अपनी जगे किलिए हैं गेलोगन के साथ सिस्थे भी बिढाया के है अगर बैरवाजी खत्रा नहीं है तो फिर क्यों ऐसे बयान दिये जा रही है आप तो जो चीज़े मार्केट में चल रही है अगर उनको कई भान है को इंपूट आता है या को शुष्राज चलता है को इंटेलिजेंस इनको रिपोर्ट करती है तो क्या वह वास को नहीं कहेंगे क्या और वह उन्होंने इसके साथ साथ महाराज करेंगे क्योंकि पहले और चार सरकारों को इस तरह से भी बीजे कर शुकी है प्रियास राज्तान में वह लेकिन उनको भूगी खाने पड़ी आजिस्टी है कि यह भी बापिस भूगी खाएंगे और उनको कुछ भी मिलने वाला नहीं लेकिन बैरवाजी जो सचिन पहले तो आपके साथ ही है ना तो क्यों आप उनको अलग करते हैं सचिन पहले तो अलग करने की बाद से आजी है वो तो 34 दिन का जो प्रोग्राम था माने सर में लोग रुके हुए थे सरकार के साथ लोग रुके हुए थे हमारे जिली के आलकमान के लोग हैं उन्हीं में बर्थास करने के बाद में सरकार बची थी जो वुक्मंती जी कह इसकी ताथ यह होगा के ह Εनक कि लोगातार जी मरें चीमले कि लगातार प्रदेश में परोणा प्रदेश में पंद्या इन हो अव यह परिया है, लेकी छाहां जात न सरकार के काम काजं़ को लें कि बात करें तो बिजेब refusingी कही आरुब लगा इसान क सर्कार पर ऐसके बाद हैं लेकिन इसके बाफ जूद भी कौर्णा साल में भी क्मंत्री जीने किस तरह से क्ला है करकार दिस तरह से हैंडल किया है तो मोदी तारीफ कर चुके है कि को राज़्टान तरगार थो कावने तारीफ है चलिए बहुत शुक्रिया विद्धाइक जी हमारे साथ जुड़ने के लिए रमातुला को बहुत शुक्रिया जादिक जोन करे देने के लिए